नगर निगम चुनाबों में कांगरेस को पालूमपूर और सोलन में मिले बहुमत पर कांगरेस पार्टी गदगद हो गई है हमिरपुर में पूर्व महिला कांगरेस अध्यक्ष एबंपूर बिधायक अनिता बर्मा ने नगर निगम चुनाबों में जीत पर खुशी जाहिर की है अनिता बर्मने कहा कि नगर निगम चुनाबों में मिली जीत पर कारे करताओं को बधाई दी और कहा कि लोग भी चाहते हैं कि प्रदेश में भी अब कांगरेस की सरकार बने जिसका उधार्ण लोगों ने नगर निगम चुनाबों में दे दिया है अनिता बर्मने कहा कि लोग भी चाहते हैं कि अब कांगरेस पार्टी की सरकार बने इसलिए नगर निगम चुनाबों में लोगों ने कांगरेस पार्टी का साथ दे कर विजय दिलाई है अनिता बर्मा ने जीते हुए प्रत्याशियों को बधाई देती हुए कहा कि प्रत्याशियों के साथ साथ कारे करता भी बधाई के पात्र है उन्होंने कहा कि धर्मशाला में थोड़ी गुटवाजी के चलते जीत दर्ज नहीं हो सकी है उन्होंने कहा कि अगली बार कांग्रेस की सरकार बनेगी यह नगर निगम चुनाबों से पता चल रहा है यह party स्रफ Congress Party है और इस बार सिम्नल पे जो election हुआ है वो दर्शाता है कि लोग Congress के साथ है Congress को लाना चाहते है Congress के जो काम है उनको आज तक भी सहराते है क्योंकि B.J.P. बोलती काफी है वादे काफी करती है लेकिन काम करने में उतनी सक्षम नहीं है इतनी कॉंग्रेस पाकी है और खास करके आपके पानुपूर में जहां पर कोई खुटबाजी नहीं थी, कोई किसी किसम का मतभेद नहीं था, वहां पर तो आपको बहुत ही भाहमत से जो कॉंग्रेस के परत्याशी हैं, वो उन सब को तो मैं मुबारकबाद दूँगी, लेकि कुई, धरन्शाला में थोड़ी हमारे ही गुटबाजी की वज़े से कमी रह गई हैं, लेकिन ये जो सारे कॉर्परेशन के इलक्षिन, जो कल का एक विशिद दर्शारे हैं, इससे साबित होता है कि अगली बार कॉंग्रेस की ही सरकार बनेगी और लोग चाहरे हैं कि कॉंग्रेस आगे हैं, आप सब का धन्यवाद जिन्नों ने इन तीनों हमारी कॉर्परेशन में कॉंग्रेस को जिताया हैं, बहुत-बहुत धन्यवाद, जय हैं!